आगामी चुनाव को देखते हुए नई वोटिंग मशीन के प्रती मतदाताओं को जागरूप करने और उन्हें इसके बारे में जानकारी देने के उद्देश से जिला कलेक्टर के हाथों हरी जंडी दिखा कर किया गया रत रवाना विधान सवाथ चुनाव के मद्देनजन नई वोटिंग मशीन के प्रती मतदाताओं को जागरूप करने के उद्देश से चुनाव आयोग ने रत भेजा है जिसमें टीवी स्क्रीन के माध्यम से सभी जानकानिया दी जाएंगी मंगलवार को जिला कलेक्टेट कार्याले से कलेक्टर प्रीती मैथिल ने हरी जंडी दिखा कर रवाना किया जो की जगे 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 जाकर लोगों को जागरूप करेगा दरसल सभी मद्दान केंद्रों में इवियम मशीन के साथ इस वार वीवी पैड मशीन भी लगाई जा रही है जो मद्दाताओं को यह दिखाएगा कि उनका वोट किस प्रत्याशी को गया इस रत में लगे रीवी स्क्रीन के मध्यम से जानकारी दी जाएगी और लोगों को इसके लिए जागरूप किया जाएगा वोटिंग के दौरान किस बात का ध्यान रखा जाएए यह बताया जाएगा साथ ही वोटिंग के दौरान इवियम की बटन दबाने के बाद वीवी पैड मशीन की स्क्रीन पर एक पर्ची दिखाई देगी जो साथ सेकंड तक स्क्रीन पर रहेगी और इस साथ सेकंड में मद्दाता को यह देखना होगा कि जिस प्रत्याशी को वोट दिया है उसका वोट उसी प्रत्याशी को गया है या नहीं यह सब वीवी पैट की स्क्रीन पर आ जाएगा यह रत सहर से लेकर ग्रामी उचेत में भीड़ वाली जगहों पर वोटिंग की नई ववस्था का प्रचार प्रसार का लोगों को जागरूप करेगा इलेक्शन कमिशन के निर्देश अनुसार सभी विधान सभाओं में रत जाएगा और यह जो हमारी निर्वाशन प्रकरिया है उसके प्रजार प्रसार के लिए है इसके साथ EVM मशीन और उसके CUBU और VVPAT मशीन भी रखी गई है जिसे जादा से जादा नागरिकों को EVM की कारे प्रणा ली और VVPAT कैसे काम करता है इसकी जानकारी हो सके इसमें साथ में टेलिविजिन स्क्रीन भी लगाई गई है जिसमें फूरी फ्रकरिया समझाए जाती है अभी यह तैग किया गया है कि सभी विदान सभाओं में राजिस निरिक्षक पंडल जो है उनके मुख्याले ओंपर इसका प्रडशन किया जाएगा सभी बड़े मतान केंद्रों पर इसका किया जाएगा और कोशिश तो यह रहेगी कि सभी मतान के दोपर ही जा सके अभी एक महीने का प्रोग्राम निर्वाचन आयोग से आया है और मुझे फुरा विश्वास है कि इससे जो हमारे आम नागरिक हैं ज्यादा से ज्यादा बड़ी संख्या में वोट देने के लिए और ethical voting के लिए प् सिद्धिकी से जी दिवया आपको बताना चाहूंगा जिला कलेक्टेट कारियाले से कलेक्टर प्रिती मैथिल ने हरी जंडी दिखा कर रत रवाना किया है चुनाव आयोग चाहता है कि इस बार का जो चुनाव हो वो एक उत्सों की तरह हो लोग जागरूख हो और अपना दाता वोट करेगा उसमें दिख जाएगा कि उसने किस को किस प्रत्यासी को वोट दिया है उसकी सिलिप निकलेगी उसमें सब कुछ पता चल जाएगा इनी सब बातों को जागरूख करने के लिए लोग जागरूख हो सके और अपना मत सही तरीके से डाल सके जिसके लिए य दिली ब्याओ